नमस्कार आप देख रहे हैं बॉक्स ओफिस ट्रैकर शाहिद कपूर स्टारल फिल्म कभीर सिंग बॉक्स ओफिस पर फर्राटा दोड़ रही है और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर हफ्ते भर मही इतना जबरदस कलेक्शन कर लिया है इस फिल्म ने एक हफ्ते में 134 करोड 42 लाग का नेट कलेक्शन कर लिया है खास बात ये रही कि इस फिल्म ने पूरे हफ्ते 13 करोड से उपर का कलेक्शन किया जबकि सल्मान खान की भारत जैसी बड़े बजट के फिल्म अपने पहले सोमवार को ही 10 करोड के नीचे सिमट गई थी एक हफ्ते में सबसे स्टेजी से कलेक्शन के मामले में भारत ही वो फिल्म है जो कबीर सिंग से आगे है हलकि भारत इद के मौके पर रिलिज हुई थी जबकि कबीर सिंग नौन हॉलिडे रिलिज है वोक्स ओफिस पर आज कबीर सिंग का आठवा दिन है और अपने दूसरे हफ्ते के शुरुआत भी ये फिल्म दो अंकों में ही करेगी इस बात की पूरी संभावना है इसके सामने इस हफ्ते फिलाल कोई बड़ी फिल्म भैवी नहीं संभावना है कि ये फिल्म आज 12 करोड के आसपास कलेक्शन कर लेगी जिस रफ्तार से ये फिल्म कलेक्शन कर रही है इस फिल्म का दूसरे हफ्ते में ही 200 करोड का कलेक्शन पक्का है दूसरे बिकेंड में इस फिल्म का कलेक्शन 50 करोड के आसपास रह सकता है फ्रेंड्स इस फिल्म को क्या आपने भी देख लिया है तो कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये कैसे लगी साथ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें